नमस्कार, जय हिंद। ऑल Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों, आपके लिए यहाँ पर है one liner के फॉर्मेट में एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एक हजार। भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो भारत के सबसे पहले लोकसभा अध्यक्ष थे आपके जीवी मावलंकर जी, याद रखना, GV Mavalankar ji. Question number 999, राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख अनुच्छेद इकसठ में है, राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? तो न्यूक्लियस के बाहर जो डीएनए मिलता है ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए। राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रमुख होता है, किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो अनुच्छेद तिरपन में बताया गया कि जो राष्ट्रपति होता है ये कार्यपालिका का प्रमुख होता है। उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के स्थल को क्या कहा जाता है? तो उत्तरी अमेरिका के शीतोष्ण घास के स्थल कहलाते हैं प्रेयरी। अमृता शेरगिल किस रूप में प्रसिद्ध हुई हैं? तो अमृता शेरगिल जी एक प्रसिद्ध चित्रकार हैं, पेंटर हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि लोकसभा स्पीकर संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है? अनुच्छेद 108 में बताया गया है कि लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा। भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो मीरा कुमारी जी भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था उस समय देवगिरी का शासक थे रामचंद्र देव। भारत में ग्रैंड ट्रंक या जीटी रोड किसने बनवाई थी? तो शेर शाह सूरी ने जीटी रोड बनवाई थी भारत के अंदर। भारत में जनसंख्या वृद्धि के इतिहास में कौन सा वर्ष महाविभाजन का वर्ष कहलाता है? तो महाविभाजन का वर्ष कहलाता है आपका 1921 ईस्वी का वर्ष। National museum of natural history Bharat में कहां पर है? तो national museum of natural history New Delhi में स्थित है। सारनाथ या यूपी में किस सम्राट का स्तंभ है? तो सारनाथ या यूपी में अशोक का स्तंभ है। लॉयन फिश किसे कहा जाता है? तो लॉयन फिश टेरोइस वोलियंस, टेरोइस वोलियंस को लॉयन फिश कहा जाता है। बिजली के बल्ब का फिलामेंट या तंतु किस तत्व से बना होता है? तो बिजली का बल्ब जो बना होता है उसका जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है। लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहा जाता है? तो लोहे के ऊपर जिंक की परत चढ़ाने को गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय फिल्म निर्देशक गुरुदत्त का वास्तविक नाम क्या था? तो गुरुदत्त का वास्तविक नाम था आपका वसंत कुमार शिवशंकर पादुकोण। जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में, विश्व के देशों में कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से भारत का दूसरा स्थान है विश्व में।
क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल के हिसाब से भारत सातवें नंबर पर आता है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये पुर्तगाल के खिलाड़ी हैं। आपको कमेंट करके बताना है कि रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो क्या खेलते हैं, हॉकी, क्रिकेट या फुटबॉल? क्रिस्टियानो रोनाल्डो क्या खेलते हैं? इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताओ कि हॉकी, क्रिकेट या फुटबॉल, इनमें से क्रिस्टियानो रोनाल्डो क्या खेलते हैं। कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है इस प्रश्न का आंसर। चित्रकूट जलप्रपात कहां पर स्थित है? तो चित्रकूट जलप्रपात बस्तर जिले में छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है और इंद्रावती नदी पर स्थित है और इसको भारत का नियाग्रा वाटरफॉल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का नियाग्रा वाटरफॉल, याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है ये। रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया था? तो 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट को पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा लंबा है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा जो है वर्ष 2026 तक लोकसभा और विधानसभाओं की सीटों का पुनर्निर्धारण पर प्रतिबंध लगा दिया गया? तो याद रखना, लोकसभा की सीटें जितनी हैं 2026 तक वही रहेंगी और ये संशोधन हुआ था 2001 में। 2001 में ये कहा गया था कि 2026 तक जितनी लोकसभा की सीटें हैं उतनी ही बनी रहेगी। याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला देखो, श्वेत क्रांति या व्हाइट रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? तो दुग्ध उत्पादन से इसका संबंध है। भारत में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ? तो 1970 में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का प्रारंभ हुआ था। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दुग्ध उत्पादन से है। महर्षि कपिल किस दर्शन के प्रवर्तक हैं? तो सांख्य दर्शन के प्रवर्तक हैं महर्षि कपिल। पोत निर्माण यार्ड मझगांव डाक कहां पर स्थित है? तो मझगांव डाक ये आपका मुंबई में स्थित है। उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है आपकी मिसिसिपी नदी। भारत की सिलिकॉन घाटी या सिलिकॉन वैली किसको कहते हैं? तो बेंगलुरु को भारत का सिलिकॉन घाटी या सिलिकॉन वैली कहा जाता है। तीन मूल रंग प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं? तो प्राथमिक रंग कहलाते हैं नीला, हरा और लाल। इनको अलग अलग अनुपात में मिलाओगे तो दूसरे कलर बनते हैं। कि कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ऑन्कोलॉजी कहलाता है कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन। रेहला नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इब्ने बतूता रेहला नामक पुस्तक के लेखक हैं। ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो प्रकाश रासायनिक धुएं के लिए ब्राउन एयर शब्द का प्रयोग किया जाता है। वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो ये आपको कमेंट करके बताना। जो जो क्वेश्चन मैंने आंसर नहीं लिखे हैं आपके लिए लिखे, आप कमेंट करने की कोशिश करना, नहीं बने तो कमेंट में बता देना, मैं आपको आंसर बता दूंगा। वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या बताओ, एक आध दो क्वेश्चन और होंगे ऐसे तो आपको आंसर देना है, ठीक है। एक तो हो गया वाटर पोलो और एक हो गया नॉर्मल पोलो। नॉर्मल पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं और वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं, कमेंट करके आपको बताना है। भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने स्टार्ट किया था? तो तुर्कों ने भारत में पोलो खेल का प्रचलन स्टार्ट किया था। घेरे की नीति का संबंध किससे है? तो घेरे की नीति का संबंध वॉरेन हेस्टिंग्स से है। The policy of ring fence.
अठारह के विद्रोह के दौरान झांसी की ओर से प्रमुख नेतृत्व किसने किया था? तो रानी लक्ष्मीबाई जी ने झांसी की तरफ़ से प्रमुख नेतृत्व किया था। परमाणु के संगठन में शामिल मौलिक कण कौन कौन से होते हैं? तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से जो है परमाणु का संगठन होता है। आर्थिक नियोजन एक विषय है तो आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची में एक विषय है। कैलाश मानसरोवर की यात्रा पर जाने वाले तीर्थ यात्रियों को तिब्बत में प्रवेश करने के लिए किस दर्रे को पार करना पड़ता है? तो यदि आप कैलाश मानसरोवर की यात्रा जाएँगे तो आपको नाथुला दर्रा और लिपुलेख दर्रे को पार करना पड़ेगा। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए किस शब्द का उल्लेख किया गया है? तो जैन धर्म में कैवल्य या मोक्ष प्राप्ति का उल्लेख किया गया है। राज्यसभा का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो राज्यसभा का उल्लेख अनुच्छेद 80 में किया गया है। भारत के मूल संविधान में कितनी अनुसूचियाँ थीं? तो जो मूल संविधान सबसे पहला बना था, उसमें आपकी आठ अनुसूचियाँ थी, याद रखना। भारतीय संविधान में वर्तमान में कुल कितनी अनुसूचियाँ हैं? तो कुल बारह अनुसूचियाँ अभी वर्तमान में भारतीय संविधान में हैं। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक आपका कूलाम्ब है। भारतीय लोक सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय लोक सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। भागीरथी घाटी में राजमा और आलू की खेती प्रारंभ करने का श्रेय किसको जाता है? तो भागीरथी घाटी में राजमा और आलू की खेती फ्रेडरिक विल्सन ने चालू की थी, प्रारंभ की थी।
दोस्तों, देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं। ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हजार जी के जी एस के एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर बनाए हैं। दस हजार जी के जी एस के क्वेश्चन आंसर जो एमसीक्यू के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो क्वेश्चन आंसर पीडीएफ है और पीडीएफ सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ जो है आपकी वो तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपये में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले। बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपये में आपको दस हज़ार जी के जी एस के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको पीडीएफ को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है।
मोना लोआ किस देश का एक सक्रिय ज्वालामुखी है? तो मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है, बहुत फेमस, और ये आपका हवाई द्वीप जो कि यूएसए में पड़ता है वहां का सक्रिय ज्वालामुखी है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के डिजाइन करता कौन है? तो Ram Sutar statue of unity के डिजाइन करता है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस महापुरुष की प्रतिमा है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। गुजरात में स्थित स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है यदि आ जाए एग्जाम में तो एक सौ बयासी मीटर या पांच सौ संतानवे फीट याद रखना। शनि ग्रह के चारों ओर पाए जाने वाले वलयों की संख्या कितनी है? तो ये आपको कमेंट करके बताना है। मैंने आपको बोला था कुछ क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूं, और जो भी क्वेश्चन आपको टफ लगे आप कमेंट में बता देना कि सर ये वाला नंबर लिख देना कि सर नौ सौ सैंतालीस का आंसर नहीं पता, मैं आपको कमेंट में रिप्लाई कर दूंगा। लिख देना सर नौ सौ सैंतालीस का आंसर नहीं पता।
इतिहासकार वी एस स्मिथ ने, वी ए स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा था? तो समुद्रगुप्त की विजयों से प्रभावित हुआ था और भारत का नेपोलियन कह के पुकारा था। शून्य की खोज किसने की? तो आर्यभट्ट के द्वारा शून्य की खोज की गई। टंगस्टन का गलनांक लगभग कितना होता है? तो तीन हजार तीन सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस टंगस्टन का गलनांक होता है लगभग। बल और विस्थापन का गुणनफल क्या कहलाता है? तो बल और विस्थापन का गुणनफल कहलाता है कार्य। जब एक धातु पानी के साथ अभिक्रिया करती है तो कौन सी गैस निकलती है? तो पानी के साथ अभिक्रिया करती है कोई धातु तो हाइड्रोजन गैस निकलती है। न्यूमिस्मेटिक्स क्या है? तो सिक्कों व धातुओं का अध्ययन कहलाता है न्यूमिस्मेटिक्स। मुमताज महल का असली नाम क्या था? तो मुमताज महल का असली नाम आपका अर्जुमंद बानो बेगम था। भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ग्रहण की गई है? तो सरकार की संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संविधान से ग्रहण की गई है। स्वेज नहर के बन जाने के पश्चात भारत और यूरोप के मध्य की सामुद्रिक दूरी में कितना अंतर आ गया है? तो स्वेज नहर के बाद 7000 किलोमीटर कम दूरी तय करनी पड़ रही है यदि आपको यूरोप जाना है समुद्र के रास्ते। स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुई थी? तो अठारह सौ उनहत्तर में स्वेज नहर बनकर तैयार हुई थी। लोकसभा का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो लोकसभा का उल्लेख है अनुच्छेद इक्यासी में। एतमाद उद्दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया? तो नूरजहां ने आगरा में एतमाद उद्दौला का मकबरा बनवाया था। गिर वन जो कि गुजरात में है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये एशियाई शेरों के लिए, बब्बर शेरों के लिए प्रसिद्ध है और गिर जो कि गुजरात में पड़ता है। पृथ्वी पर विशालतम जीवित पक्षी कौन सा है? तो शुतुरमुर्ग या ऑस्ट्रिच इंग्लिश में बोलते हैं, पृथ्वी पर जो है विशालतम जीवित पक्षी की श्रेणी में आता है। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह में कितने शेर दिखाई देते हैं? तो भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह जो है इसमें आपको तीन शेर दिखाई देते हैं। विश्व बैंक का मुख्यालय कहां स्थित है? तो वॉशिंगटन डीसी यूएसए में विश्व बैंक का मुख्यालय स्थित है। जीडी गोयंका पुरस्कार किस खेल में दिया जाता है, किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो जीडी गोयंका पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। मोरक्को यात्री इब्ने बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इब्ने बतूता आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। अच्छा, एक पुरस्कार पूछ रहा हूं, आप बताना किस क्षेत्र में दिया जाता है। <clears throat> आपको बताना है ग्रैमी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है, कमेंट करके बताइए। ग्रैमी अवार्ड जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, खेल के क्षेत्र में या गाने के क्षेत्र में, म्यूजिक के क्षेत्र में। ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? कमेंट बॉक्स में आपको ग्रैमी के लिए कमेंट करके बताना है। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? तो सबसे पहले राष्ट्रीय आय का आकलन दादा भाई नौरोजी ने किया था। दादा भाई नौरोजी ने अपने, अपने धन का पलायन सिद्धांत थ्योरी ऑफ ड्रेन का किस पुस्तक में वर्णन किया है? तो उनकी पुस्तक का नाम था poverty and un British rule in India. ये दादा भाई नौरोजी की पुस्तक है। धन निष्कासन का सिद्धांत किसने दिया था? तो यही theory of drain Dadabhai Naoroji. Bharat का सबसे नवीन पर्वत कौन सा है? तो हिमालय पर्वत भारत का सबसे नवीन पर्वत है। भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? तो अरावली पर्वत भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत है। मोचा कहवा कॉफी कहाँ उगाई जाती है? तो मोचा नाम की एक कॉफी बहुत फेमस है, ये आपकी यमन में उगाई जाती है, बहुत फेमस कॉफी है मोचा। ऑयल ऑफ विट्रॉल किसे कहा जाता है? तो ऑयल ऑफ विट्रॉल कहा जाता है H two S O four को। यहीं पे अगला क्वेश्चन है, ये देखिए दो सौ नौ सौ बाईसवां क्वेश्चन। बिजली के तीन पिन प्लग में सबसे लंबी पिन और सबसे मोटी पिन जो रहती है वह किससे जुड़ी होती है? तो वो न्यूट्रल रहती है। कोई भी आप देखना, प्रेस उठा लेना अपने घर में, जो प्रेस आयरन इस्त्री करते हैं उसमें एक मोटी पिन होगी, है ना, लैपटॉप डेस्कटॉप कई जगह एक मोटी पिन होती है, तीन पिन वाले में एक ऊपर मोटी पिन होती है, वो न्यूट्रल होती है, अर्थिंग के लिए होती है। भारतीय संविधान के किस, के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? तो अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह तक नागरिकता संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। प्रसारी विश्व की संकल्पना, एक्सपेंडिंग यूनिवर्स की संकल्पना किस पर आधारित है? तो ये डॉपलर के प्रभाव पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी गैस हास्य गैस या लाफिंग गैस के रूप में प्रयुक्त होती है? तो नाइट्रस ऑक्साइड, जिसको N two O बोलते हैं, लाफिंग गैस कहलाती है। संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को क्या कहा गया है? तो अनुच्छेद एक में राज्यों का संघ कहा गया है भारत को। ज्वालामुखी से सबसे अधिक कौन सी गैस निकलती है? तो ज्वालामुखी से सबसे अधिक जल वाष्प निकलती है। सर विलियम जोन्स ने सेंड्रोकोटस की पहचान किस शासक से की है? तो सेंड्रोकोटस कहा गया था चंद्रगुप्त मौर्य को। भारतीय संसद का निम्न सदन किसे कहा जाता है? तो लोकसभा को भारतीय संसद का निम्न सदन कहा जाता है। भारतीय संसद का उच्च सदन तो राज्यसभा को भारतीय संसद का उच्च सदन कहा जाता है। किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू हुआ था। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब अंगीकृत किया गया? तो अंगीकृत किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब तैयार हुआ? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण रूप से संविधान तैयार हो गया था। झूम खेती को और क्या कहा जाता है? तो झूम खेती को स्थानांतरित खेती भी कहते हैं, याद रखिएगा। मत्स्य से संबंधित जॉर्ज बैंक कहां अवस्थित है? तो ये नोवा स्कोशिया में स्थित है जॉर्ज बैंक। भारत में पहली बार ईवीएम मशीन का कब उपयोग किया गया था? तो सबसे पहली बार उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में केरल में ईवीएम मशीन का उपयोग किया गया था। <clears throat> ईवीएम का पूर्ण रूप फुल फॉर्म क्या होता है? तो ईवीएम का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। ईवीएम का जो है फुल फॉर्म होता है, पूर्ण रूप होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ठीक है। एंजाइम लाइपेज शरीर के किस अंग द्वारा उत्पन्न होते हैं? तो एंजाइम जो लाइपेज होते हैं ये आपके अग्नाशय मतलब पैंक्रियास से उत्पन्न होते हैं एंजाइम लाइपेज। अगला क्वेश्चन देखिए, श्रीनगर की स्थापना किसने की थी? तो श्रीनगर की स्थापना जो की गई थी ये अशोक सम्राट अशोक के द्वारा की गई थी। भगवान शिव की प्रतिष्ठा में कितने ज्योतिर्लिंग स्थापित हैं? तो भगवान शिव जी की प्रतिष्ठा में बारह बहुत फेमस इंपॉर्टेंट ज्योतिर्लिंग जो है स्थापित किए गए हैं। किस देश की तटीय रेखा विश्व में सबसे लंबी है? तो याद रखना कनाडा जो है, कनाडा की तटीय रेखा विश्व में सबसे लंबी तटीय रेखा है। आपको कमेंट करके एक बात बताना है कि भारत में सबसे लंबी तटीय रेखा <clears throat> किस राज्य की है? सबसे लंबी तटीय रेखा किस राज्य की है भारत में? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं। पहला ऑप्शन है महाराष्ट्र और दूसरा ऑप्शन है गुजरात। कमेंट करके बताना सबसे लंबी तटरेखा इनमें से किसकी है, गुजरात की या महाराष्ट्र की, ठीक है। अगला क्वेश्चन, शतवर्षीय युद्ध दस साल जो युद्ध चला था किन दो देशों के बीच में चला था? तो ये जो चला था इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में चला था शतवर्षीय युद्ध, दस साल वाला युद्ध। भारतीय संघ में नए राज्य की स्वीकृति कौन देता है? तो भारतीय संघ में नए राज्य की जो स्वीकृति देता है वो देता है संसद। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी आपकी जांघ की हड्डी सबसे बड़ी हड्डी है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेपीज, कान की हड्डी, और जांघ की हड्डी को कहते हैं फीमर और कान की हड्डी को बोलते हैं स्टेपिज। भारतीय संविधान की प्रस्तावना किन शब्दों से शुरू हुई है? तो हम भारत के लोग, प्रस्तावना में सबसे पहले यही वर्ड यूज किया गया है कि हम भारत के लोग। 19 ईस्ट रिज कहां स्थित है? तो 19 ईस्ट रिज ये आपका हिंद महासागर में स्थित है। सीजर कप किस खेल से संबंधित है? तो सीजर कप ये आपका फुटबॉल से संबंधित है। चंद्रग्रहण हमेशा होता है कब? तो पूर्णिमा की रात्रि, फुल मून नाइट को चंद्रग्रहण होता है। चंद्रग्रहण या लूनर के एलिप्स कब होता है? तो ये आपका जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तब होता है चंद्रग्रहण। पूर्ण सूर्य ग्रहण कब होता है? <clears throat> तो पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा अमावस्या पे, ठीक है। चंद्र ग्रहण होगा पूर्णिमा के दिन और सूर्य ग्रहण होगा अमावस्या के दिन। सूर्य ग्रहण कब होता है? तो जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाएगा तो सूर्य ग्रहण हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया? तो हमारा जो ध्वज है, झंडा है भारत का, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इसको अंगीकृत किया गया था, याद रखिएगा।
स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिज़ाइन किसने तैयार किया? तो पिंगली वेंकैया ने स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिज़ाइन तैयार किया। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में कितनी तीलियाँ हैं? तो भारत के राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में 24 तीलियाँ हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग कैसा है? तो मध्य में बने धर्म चक्र का रंग है आपका गहरा नीला। भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात बताइए तो तीन अनुपात दो है लंबाई चौड़ाई का अनुपात। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तो नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या करीब करीब आपकी 300 हड्डियाँ होती हैं। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में अस्थियों और हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो 206 हड्डियाँ होती हैं, आपको पता है हमारे शरीर में। शेख मोहिद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर है? तो शेख निजामुद्दीन औलिया, माफ़ कीजिएगा। तो ये जो दरगाह है ये दिल्ली में है। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः किससे प्राप्त होती है? तो अधिक वर्षा जो होती है दक्षिण पश्चिम मानसून से सर्वाधिक वर्षा होती है। स्वामी दयानंद सरस्वती जी किस मिशन के संस्थापक थे? तो इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी और ये हुई थी 1875 ईस्वी में। आधुनिक आवर्त सारणी में कौन समूह कौन समूह के तत्वों का बाहरी कोश पूर्ण होता है? तो जो अठारहवें समूह के तत्व हैं उनका बाहरी कोश पूर्ण होता है। सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ मिलता है? तो भानुगुप्त के एरन अभिलेख से सती प्रथा का पहला उल्लेख मिलता है। ओट्टम थुलल पारंपरिक नृत्य कला किस राज्य में प्रसिद्ध है? तो ओट्टम थुलल ये केरल की एक पारंपरिक नृत्य कला है। भारत में यारलुंग जंगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो यारलुंग जांगबो नदी को ब्रह्मपुत्र नदी कहा जाता है। बेगम हज़रत महल ने अठारह के विद्रोह का नेतृत्व किस शहर में किया था? तो लखनऊ में बेगम हज़रत महल ने अठारह विद्रोह का नेतृत्व किया था। अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे। वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया? तो मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था। पास आती हुई रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीक्ष्णता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? तो ऐसा डॉपलर प्रभाव के कारण होता है कि जो पास आती हुई रेलगाड़ी है उसकी सीटी की तीव्रता और तीक्ष्णता बढ़ती जाती है। डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है? तो ये ध्वनि से संबंधित है डॉपलर प्रभाव। मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारी वन कहाँ पाए जाते हैं? तो सुंदरवन डेल्टा में मैंग्रोव वाले ज्वारी वन पाए जाते हैं मुख्यतः। वालियार बाँध केरल के किस ज़िले में है? तो वालियार बाँध केरल के पालक्कड़ ज़िले में है। अगला क्वेश्चन है कि ए आई एक्स किस कंपनी का ऑपरेटिंग सिस्टम है? तो आईबीएम कंपनी के बारे में सुना होगा, उसका ऑपरेटिंग सिस्टम है ए आई एक्स।
गोस्वामी तुलसीदास जी किसके समकालीन थे? तो अकबर के समकालीन थे गोस्वामी तुलसीदास जी। रामचरितमानस नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? तो तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना की है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कोडाई कनाल किस आ, किस पहाड़ी में स्थित है? तो कोडाई कनाल जो है ये आपका पालनी पहाड़ियों में स्थित प्रसिद्ध एक पर्यटक स्थल है। किसे पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी के रूप में जाना जाता है? तो कोडाई कनाल को पर्वतीय पर्यटन स्थलों की राजकुमारी कहा जाता है। हाइड्रोजन के द्रव्यमान से ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात हमेशा कितना होता है? तो एक अनुपात आठ होता है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का अनुपात, द्रव्यमान का अनुपात। एक्सोबायोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो बाह्य अंतरिक्ष जीवन का अध्ययन होता है एक्सोबायोलॉजी में। रेड डेटा बुक उन जातियों के बारे में जानकारी देता है तो जो संकटापन्न जातियाँ हैं उनके बारे में जानकारी देता है। झारखंड में काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? तो झारखंड में राजमहल में जो है काली मिट्टी पाई जाती है। बारानी द्वीप, नरेंद्र शंकर, नरेंद्र शुष्का सम्राट, लालमती, ये जो है किसकी किस्म है? तो बारानी द्वीप, नरेंद्र शंकर, नरेंद्र शुष्का सम्राट, ये सभी धान मतलब चावल की किस्में हैं ये सभी। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सर्वप्रथम कब गाया गया? तो सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में गाया गया वंदे मातरम। भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी इसके रचयिता हैं। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की अवधारणा की रचना किसने की? तो चार्ल्स डार्विन ने सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट की अवधारणा की रचना की। जब बैरोमीटर का पारा अचानक गिर जाए तो यह किस बात का घोतक है? तो इसका मतलब है कि आंधी तूफान आने की संभावना है, क्योंकि बैरोमीटर का पारा एकदम से गिर जाए तो। दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जानते हैं? तो सागर माथा कहा जाता है नेपाल में माउंट एवरेस्ट को। गौतम बुद्ध का जन्म किस कुल में हुआ? तो शाक्य कुल में हुआ गौतम बुद्ध जी का जन्म। महावीर स्वामी जी का जन्म किस कुल में हुआ? तो ज्ञात्रक कुल में हुआ था महावीर स्वामी जी का जन्म। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है? तो तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश का जो तट है उसको कहा जाता है कोरोमंडल तट। क्या कहा जाता है? कोरोमंडल तट। मानव विकास रिपोर्ट किस संस्था द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो मानव विकास रिपोर्ट जो है ये आपकी UNDP GRI United National Nations Development Programme के द्वारा जो है प्रकाशित की जाती है। चेदी वंश का राजा खारवेल किस क्षेत्र से संबंधित था? तो खारवेल कलिंग क्षेत्र से संबंधित थे। किसे रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो इवानोवो को रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है। भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो इंदिरा गांधी नहर भारत की सबसे लंबी नहर है। कौन सी जल संयोजी यूरोप को अफ्रीका से पृथक करती है? तो जिब्राल्टर जल संधि या संयोजी यूरोप को अफ्रीका से अलग करती है। गोल क्रांति का संबंध किससे है? तो आलू के उत्पादन से संबंधित है गोल क्रांति।
टुंडा वनस्पति का सर्वाधिक विकास विस्तार कहाँ पाया जाता है? तो टुंडा वनस्पति उत्तरी अमेरिका में सर्वाधिक इसका विकास है। खैबर का दर्रा कहाँ है? तो ये पाकिस्तान में है, खैबर दर्रा पाकिस्तान में पड़ता है। कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है? तो रेगुर मिट्टी में कपास की खेती अच्छे से हो सकती है, उपयुक्त है। संसार में निम्नतम प्रजनन दर किस देश की है? तो स्वीडन जो देश है, संसार में इसकी निम्नतम प्रजनन दर है। ब्राजील की अर्थव्यवस्था मुख्यतः किसके उत्पादन पर निर्भर करती है? तो कॉफी के उत्पादन पर निर्भर करती है। संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर कौन सी है? तो स्वेज नहर संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कौन सा है? तो कोटोपैक्सी विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है। वायुमंडल में दैनिक मौसम परिवर्तन किस मंडल में होते हैं? तो दैनिक मौसम परिवर्तन आपके क्षोभ मंडल में होते हैं। सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो दक्षिणी चीन सागर सबसे बड़ा सागर है। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो बैकाल झील जो कि रूस में है, सबसे गहरी झील है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र ग्रह सबसे चमकीला ग्रह है। चाय की खेती के लिए उपयुक्त, सबसे उपयुक्त जलवायु कौन सी है? तो मानसूनी प्रकार की जलवायु। देश का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो नीलगिरी देश का सबसे पहला जैव आरक्षित क्षेत्र है। किस जनजाति के लोग दूध को ताज, ताजा ना पीकर उसे खट्टा करके पीते हैं? तो किर्गीज जनजाति के लोग दूध को ताजा नहीं पीते, उसको खट्टा करके, मतलब उसको दूध जब फट जाता है तब पीते हैं। भारत में सबसे पुरानी जो है पर्वतमाला कौन सी है? तो सबसे पुरानी पर्वतमाला है आपकी अरावली पर्वतमाला। दक्षिण की गंगा किसको कहा जाता है? तो कावेरी और गोदावरी दोनों को। कुछ लोग कावेरी को कहते हैं, लेकिन मोस्टली लोग गोदावरी को कहते हैं, याद रखना, ठीक है। दक्षिण गंगा। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो यदि आपको दोनों ऑप्शन आ गए कावेरी और गोदावरी, तो आपको गोदावरी लगाना है, और यदि आपको गोदावरी नहीं मिल रहा, कावेरी दिख रहा है, तो कावेरी लगा देना है। ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर गेट ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है। केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्थान कहाँ विद्यमान है? तो ये आपका नई दिल्ली में विद्यमान है, केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्थान। विश्व की सबसे ऊंची झील कौन सी है? तो टिटिकाका झील विश्व की सबसे ऊंची झील में से एक है। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो हीराकुंड बांध ये महानदी पर बनाया गया बांध है। दीर्घ रेडियो तरंगें पृथ्वी की किस सतह पर परावर्तित होती हैं? तो आयन मंडल पर परावर्तित होती हैं। सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? तो ये कमेंट करके आप बताओगे, मैंने आपसे बोला था कुछ क्वेश्चन मैं आपको दूंगा जिसका आंसर मैं नहीं लिखूंगा, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि सौर मंडल में, हमारे सौर मंडल में टोटल कितने ग्रह हैं, ये आप कमेंट करके बताओ, ठीक है। अगला क्वेश्चन, और विश्व में रेल मार्ग की सर्वाधिक लंबाई किस देश में है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में है। विश्व में नारियल का सबसे अधिक उत्पादन कौन करता है? तो फिलीपींस करता है।
सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पर पाए जाते हैं? तो प्रशांत महासागर का जो तटीय भाग है, वहाँ पर सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाते हैं। डोलड्रम क्या है? तो भूमध्य रेखा के आसपास अल्प दबाव का जो क्षेत्र है, वो आपका डोलड्रम क्षेत्र कहलाता है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो अरब प्रायद्वीप विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कहलाता है। रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? तो रेगिस्तान में रेगिस्तान में कम आर्द्रता होती है, इसलिए बादल जो है अवक्षेप होकर वहाँ पर नहीं बरसते हैं। सवाना घास के मैदान कहाँ पर हैं? तो अफ्रीका में है सवाना घास के मैदान। किस देश में पाइपलाइन की लंबाई वहाँ के रेल मार्गों की कुल लंबाई से भी अधिक है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में जो पाइपलाइनें बिछी हैं उसकी लंबाई रेल मार्ग की कुल लंबाई से भी अधिक है। विश्व का सर्वाधिक जूट उत्पादक देश कौन सा है? तो सर्वाधिक जूट उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टाई मैदान, मतलब भारत और बांग्लादेश का जो भाग है वहाँ सबसे ज्यादा जूट उत्पादन किया जाता है। रेशम के उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर रेशम के कीड़ों को पाला जाना क्या कहलाता है? तो उसको सेरीकल्चर कहा जाता है। दामोदर नदी कहाँ निकलती है? तो दामोदर नदी निकलती है छोटा नागपुर के पठार से। जमीन पर फैल, फैलने वाली सब्जियों की व्यापारिक कृषि क्या कहलाती है? तो ओलेरी कल्चर कहलाता है। विश्व में सबसे ऊँचा ज्वार कहाँ आता है? तो फंडी की खाड़ी में विश्व में सबसे ऊँचा ज्वार आता है। विश्व का सबसे गहरा गर्त कौन सा है? तो विश्व का सबसे गहरा गर्त है आपका मारियाना ट्रेंच या मारियाना की खाई। कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य है? तो कर्नाटक और तमिलनाडु के मध्य है। भारत में अधिकांश वर्षा किस मानसून से होती है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है? तो गैलीलियो ने यह प्रतिपादित किया सबसे पहले। जोहान्सबर्ग के लिए विख्यात है तो ये स्वर्ण खनन के लिए, वहाँ पर सोना होता है, सोने को खोद के निकाला जाता है, जोहान्सबर्ग। भारतीय राज्य में सर्वाधिक लंबी तटरेखा किसकी है? तो गुजरात राज्य की। एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा भी था। उत्तरी ध्रुव पर सर्वप्रथम पहुँचने वाला व्यक्ति कौन था? तो रॉबर्ट पियरी था। सागरीय जल में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला लवण कौन सा है? तो सोडियम क्लोराइड सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है सागरीय जल में। पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध प्रवाल भित्ति किस प्रकार, किस कारण से मृत हो रही है? तो अत्यधिक मत्स्य जो है के कारण वहाँ पर जो प्रवाल भित्ति है वो नष्ट हो रही है। और भारत की सबसे बड़ी सुरंग जवाहर सुरंग, जो कि सबसे बड़ी अब नहीं रही है, आपको बताना है कहाँ पर है जवाहर सुरंग, कहाँ पर है, आप सीधा ये समझ लीजिए। तो जवाहर सुरंग जो है आपकी है वो आपकी जम्मू कश्मीर राज्य में पड़ती है, जवाहर सुरंग।